हेलो फ्रेंड्स वेलकम पैक टू माई चैनल एनी स्टाइल गईस आज के मेरे वीडियो में आप सभी के साथ में बायो टिक बायो फ्रूट्स का फेसपैक का रिव्यू करूंगे काफी अच्छा फेसपैक है मैं इसे परसनली यूज करती हूँ मुझे ये काफी अच्छा लग नहीं टैनिंग हो तो उसी के लिए में ये बायो टेक का लेकर आईए क्योंकि ये 100% आयुर्वेधिक है और इसमें कोई केमिकल्स नहीं है जो आपकी स्किन को डैमीज करें या खराब करें तो आईए स्टार्ट करते हैं अजकर वीडियो वीडियो स्टार्ट करने से पहला अब ही तक आपने मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो कर दीजए और साथ में बैल बटन पर क्लिक कर दीजए जिसे में कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप नौटिफाइड रहे तो आईए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला बात करते हैं इसकी पैकेजिंग क हैं और यह फूर्ट का बनावा है हम सभी जानते हैं कि फूर्ट हमारी इसकीन के लिए कितना ज्यूरूरी होता है फूर्ट में कितने मिटामिन्स मिनरल्स होते हैं जो सीधे हमारी स्कीन पर असर दिखाते हैं और हमारी स्कीन को ग्लोइंग बनाते हैं सो गाइस बायो टेक क करना है सब कुछ यहां पर लिखा हुआ है इस तरीके से यह रैड कलर का पूरा है आपको अपने नैक पर पूरे फेस पर लगाना है आई एरिया को छोड़ देना है वहां इसे आपको नहीं लगाना है और 10-15 मिनिट्स तक रखने के बाद इसे जब ही सूप जाए तब आपको गुन-गुने पाने से अपने चेहरे को धूलेना है अगर आप चाते हैं कि फेस्टिवल्स में आपकी स्कीन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग करें फेस पे कोई पिंपल्स नहीं हो कोई पिक्मेंटेशन नहीं हो कोई संटैनिंग नहीं हो तो उसके लिए आप भी बायो फू इंस्टेंट ग्लो लाता है और इसकीन को इतने अच्छे से फ्रेस कर देता है और इसकीन को हाइडर्ड रगता है अगर आपके फेस्ट में बहुत जादा डलने से तो आप यह फेस्टिवल्स लगा के देखी यकीन मानी आपको खुद महसूस होगा कि आपका फेस्ट बहु किया क्या मिक्स पाउडर यह मुल्तानी मिट्टी पाउडर है ग्रुग जूस है पाइनेपल जूस है बबूल गुरुन इस तरह के इंग्रेडेंट से मिलकर बना है जो कि हमारे इसकीन को हेल्थी और ग्लोइंग बनाने में काफी हैड करते है so गाई सब्सक्रब कर सकते हैं कोई भी pimples निया अगर वैसे भी आपके फेस पर pimples हो रहे हैं तो आप इसे एक बार जरुद राइक करके देखें आपके फेस पर pimples को खतम करेगा और आपके फेस पर जो भी oil extra उसको यह observe करेगा और इसकीन को नॉर्मल बनाएगा तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं यह आपको काफी अच्छा लगेगा यह मुझे काफी पसंद आया और मैं इसे बहुत यूज़ करती हूँ तो गाइस यह था आज का वीडियो अभी तक आपने इसे यूज़ नहीं किया तो इसे जरूर यूज़ करें और उसके बाद ही आपको कैसा लगा उसके रिजल्ट मुझे जरूर बताएं